हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका हार्दिक स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। दोस्तों, हम आज cefotaxime injection के बारे में बात करेंगे। जो ये cefotaxime injection एक सेफलोस्पोरिन ग्रुप का ब्रॉड स्पेक्ट्रम antibiotic है। मतलब ये दोनों प्रकार के बैक्टीरिया को मारने का काम करती है, चाहे ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया हो या ग्राम नेगेटिव, दोनों प्रकार के बैक्टीरिया को मारने का काम करती है। और इसके अगर हम उपयोग के बारे में बात करें तो आप इसका उपयोग कोई भी पशु हो, जैसे कि गाय, भैंस या भेड़, बकरी, डॉग में कर सकते हैं। और इसका सबसे ज़्यादा उपयोग डॉग में किया जाता है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। मतलब सभी प्रकार के पशुओं में कर सकते हैं, रूमिनेंट और नॉन रूमिनेंट में। और इसके जो उपयोग के बारे में बात करें तो इसका उपयोग आप डॉग में कर सकते हैं, जैसे कि डॉग में पार्वो डिसीज़ हो, अगर पार्वो बहुत ज़्यादा उल्टी दस्त की समस्या है, टेम्परेचर लो चला गया है, लगातार दस्त उल्टी कर रही है, तो आप पार्वो बीमारी में इसका उपयोग कर सकते हैं। और इसका उपयोग आप केनाइन डिस्टेम्पर में कर सकते हैं डॉग में, तथा डॉग में जितने भी प्रकार के जहाँ भी antibiotic की ज़रूरत होती है वहाँ आप इसका उपयोग कर सकते हैं, चाहे सर्दी खांसी या कोई भी प्रकार की समस्या हो डॉग में, लीचिंग, उसमें आप इसका यूज कर सकते हैं। और जैसे गाय भैंस या कोई भी प्रकार के पशु हो उसमें आप रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट से संबंधित, सांस नलिका से संबंधित बीमारियों में आप इसका यूज कर सकते हैं। इसका उपयोग आप यूरिनरी ट्रैक्ट, पेशाब नलिका से संबंधित जो भी बीमारी हैं उसमें आप इसका यूज कर उपयोग कर सकते हैं। और पशुओं में मस्टाइटिस में बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट देखने को मिलता है। आप पशुओं में होने वाले थनैला बीमारी में इसका उपयोग आपको करना चाहिए। और अगर हड्डी ज्वाइंट बोन से संबंधित कोई भी इन्फेक्शन हो, सॉफ्ट टिश्यू इन्फेक्शन, उसमें आप इसका उपयोग कर सकते हैं। अगर जीटीआई से संबंधित, मतलब गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट से संबंधित कोई भी बीमारी हो गाय भैंस में या डॉग में या कोई भी पशु में, उसमें आप इसका यूज कर सकते हैं। जैसे कि डॉग में पार्वो वायरस होता है, उसमें आप इसका यूज करना चाहिए, बहुत ही अच्छा antibiotic है डॉग के लिए cefotaxime. और इसका उपयोग आप ब्लड में कोई भी प्रकार के इन्फेक्शन हो गया उसमें आप इसका यूज कर सकते हैं। साथ ही साथ इसका जो बहुत ही अच्छा उपयोग गाय भैंस में देखा जाता है, भेड़ बकरी में मेनिनजाइटिस बीमारी, अगर ब्रेन में सूजन आ जाती है, मतलब टेम्परेचर एक सौ तीन चार तक चला जाता है और ब्रेन में एडिमा बन जाता है और, और मतलब मेनिनजाइटिस बीमारी हो जाता है, तो आप इसका यूज कर सकते हैं। यह गाय भैंस भेड़ बकरी में देखने वाला एक बीमारी है मेनिनजाइटिस। और इसका उपयोग आप फीवर में यूज कर सकते हैं, सर्दी खांसी में और respiratorydisease में आप इसका यूज कर सकते हैं। साथ ही साथ इसका उपयोग आप पायोमेट्रा मेट्राइटिस में उपयोग कर सकते हैं और रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट से संबंधित इन जो भी इन्फेक्शन है इसमें आप इसका उपयोग कर सकते हैं। और इसकी अगर हम फ्रेंड्स प्रेगनेंसी सेफ के बारे में बात करें तो यह मेडिसिन प्रेगनेंसी सेफ है, आप प्रेग्नेंट एनिमल में इसका यूज कर सकते हैं। और दोस्तों इसकी अगर हम डोज रेट के बारे में बात करें तो इसे आप मतलब ten M G K G body weight के हिसाब से दे सकते हैं। जैसे कि अगर सौ के जी का पशु हो तो आप उसे वन ग्राम का दे सकते हैं cefotaxime, और सौ मतलब ten M G K G body weight या उसके साथ साथ अगर आपके पशु का वज़न सौ के जी है तो उसे आप वन ग्राम का cefotaxime दे सकते हैं। अगर दो सौ ग्राम का है तो उसे दो ग्राम का, तीन सौ ग्राम का पशु है तो आप उसे तीन ग्राम का cefotaxime दे सकते हैं। अगर चार सौ के जी का आपका पशु है तो आप उसे चार ग्राम का cefotaxime दे सकते हैं। मतलब आपको वन ग्राम वन ग्राम cefotaxime सौ के जी बॉडी वेट पर यूज करना है। और इसके फ्रेंड्स इसके रूट के बारे में बात करें तो आप इसे इंट्रामस्कुलर व इंट्रावेनस दोनों रूट से यूज कर सकते हैं। आप स्लो इंट्रावेनस रूट से यूज कर सकते हैं। दोस्तों अगर इसके हम रिपीट के बारे में बात करें तो आपको इस इंजेक्शन को 24 घंटे के बाद रिपीट कर सकते हैं। ठीक है, यह लॉन्ग एक्टिव इंजेक्शन नहीं है तथा यह दोनों प्रकार के ग्राम निगेटिव और ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को किल करने का काम करती है। और फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। धन्यवाद, नमस्कार साथियों।